जैश्री महाकाल जैश्री महाकाल दोस्तो आप सभी का आपके चैनल डॉक्टर रोमचो में बहुत बहुत स्वागत है आप आपने हमारे इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज दोस्तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें हमसे जूड़ सकते हैं और निशुल जोतिष परामर्स आसानी से इस चिनल के माध्यम से पा सकते हैं दोस्तो बहुत बार हमारी टीम के दॉरा जब निशुल जोतिष परामर्स उपलब्द रिक करवाए जाता है तो कहीं बार जातक हम से पूछते हैं गुरुजी बहुत सी परिशानिया है इस जीवन में और हम क्या करें, किस तरह से रहें, क्या होगा तो पूरी टीम जो हमारी यूनिट है वो पूरी परिशान होती है कि बहुत सा लोग निराश होते हैं अताश होते हैं जीवन में और जीवन का देखने का जो नजरिया है उनका वो बड़ा अलगी रहता है तो दीकि आप किसी भी चीज के लिए जम्यदार आप नहीं है आप मैं मानता हूं कि कर्म की स्वतंत्रता हमारे हातों में हैं हम जो चाह सबसे पहली बात आप बार बार जो चिंताय करते हैं कि रोने का विश्य में आप आखों से आसु आना नहीं होता है रोने का विश्य है कि मन का बहुत ज्यादा उदास होना हतास होना निराश होना और जीवन में नेगिटिविटी देखना से वल नकारत्मक तहीं देखना त जो सायर हम कल्पना भी नहीं कर सकते तो विचार बहुत ही अच्छे होना चाहिए कभी भी नेगिटीव विचारों को मन में नहीं आने देना चाहिए ठीके दोस्तों, दूसरी बात है करकराशी को जात्कों के लिए वह तुलना लोगों से जो आप तुलना करा करते हैं छोटी बड़ी बातों के लिए वो करना बंद कर दे जितनी ज़्यादा तुलना करेंगे उतना आपके लिए बहुत ज़्यादा तकलिब दे रहेगा तो तुलना करना बंद ही कर दे आप तीसरा पॉइंटे अब विश्वास, इश्वर पर विश्वास, किसी ओर पर विश्वास देखिए गहात हो सकता, लेकिन इश्वर पर अगर आपका विश्वास है ना, कभी आपका विश्वास गहात नहीं होगा, तो इश्वर पर पूर्ण यकिन रखे, इश्वर पर पूरा करपा मांगे इसके लावा हमें और कुछ मांगने की आउशकता कहीं भी नहीं है ठीके दोस्तों यह तो भी आपकी बात जो में सामाने तरह बात थी लेकिन अब मैं बात करना चाहता हूँ कि वो लोग जो बेफिजुल के जगड़ों में फस चुके होंगे या बेफिजुल की विवादों में फस चुके होंगे जने आम तोर पर धोका मिला करता है और आम तोर पर धोका होने एक साथ साथ बार बार धोका उन्हें हुआ करता है उन लोगों से मैं विदन करना चाहता हू कि आप कोई भी फेसला सोच समझ कर ले क्योंकि आपके कुछ फेसलों की वज़े से आप जिस जगा पर हैं वो दिखाई दे रहेए तो आप पहले लोगों के उधार दें और फिर नहीं मिले तो आप इश्वर कर को से कि इश्वर इस तरह से क्यों क्या तो मैं कहना चाहता हूँ कि आप जिन लोगों का कोई साथ नहीं देता उनके पीछे सबसे बड़ा रिजन है हमारे गलत फेसले तो करकराशी के जातक रोने वालों का कोई साथ नहीं देता है और हारने वालों का भी कोई साथ नहीं देता है हारना और रोनेल का यहां सीधा रसंबर बे उन लोगों की बात करना हूँ जो लोग छल है जिनके मान में कपट है जो लोगों को धोका दिया करते हैं तो उन लोगों का कोई साथ नहीं देता और उनका इश्वर नयाय करता है तो अगर आपके साथ कोई धोका भी करता है तो कह